नमस्ते दोस्तों, I hope you all are doing good. आप सभी स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, हम लोग पढ़ रहे थे एक टॉपिक जिसमें हम transfer of ownership by non owner की बात कर रहे थे, यानी जो खुद मालिक नहीं है क्या किसी और को मालिक बना सकता? हमने कहा था नहीं बना सकता है, और हमने कहा था कुछ एक्सेप्शनल सिचुएशंस हैं। एक एग्जांपल यहाँ दे रखा है कि अगर कोई स्टोलन गुड्स है तो अगर वो किसी और को बेच भी दे तो he will get no title, अधिकार नहीं मिलेगा। हायरर, हायर परचेज पे जो हायरर है, मतलब जो हायर परचेजर है, वो अगर किसी और को आगे सेल कर दे तो भी आगे डज not acquire ownership, उसको एक अच्छा ऑनरशिप नहीं मिलेगा। ठीक है, एक्सेप्शंस हमें डिस्कस करने हैं, हम बाकी बात तो डिस्कस कर चुके थे। In the following cases in non owner can convey better title to the bonafide purchaser of goods for value. ये लाइन क्या कहना चाह रही है एक्सेप्शन में? इन द फॉलोइंग केसेस, जो केसेस अभी हम नीचे पढ़ेंगे, मर्केंटाइल एजेंट है, जॉइंट ऑनर है, लिक्विडेशन करने का केस आ गया, फाइंडर ऑफ गुड्स आ गया, अनपेड सेलर आ गया, और भी बहुत सारे पॉइंट्स आएँगे। In the following cases in non owner, जो खुद ऑनर नहीं है, कैन कन्वे बेटर टाइटल, यानी वो बायर को ऑनर बना सकता है टू द बोनाफाइड परचेजर, यानी परचेजर कौन होना चाहिए? बोनाफाइड, मतलब गुड इंटेंशन के साथ। यहां दो तीन बातों पे ध्यान देना। सबसे पहली बात, लिस्ट जो है वो एक्सक्लूसिव है, मतलब जो लिस्ट नीचे आपको दे रखी है इसमें एक आधी सिचुएशन और कोई बनती है तो मैं आपको बता दूंगा भले ही, लेकिन जो लिस्ट है वो एक्सक्लूसिव है, मतलब उस लिस्ट के अलावा जो उसमें लिखी हुई है प्लस एक आधी सिचुएशन इसमें नहीं लिखी है तो अपन बात कर लेंगे, उस लिस्ट के अलावा किसी और केस में अगर बोनाफाइड बायर भी है तो भी ऑनरशिप ट्रांसफर नहीं हो। क्लियर हो रहा है? यानी उस लिस्ट में चोरी के लिए कुछ नहीं लिखा हुआ है। ए ने स्टोलन गुड्स बी को बेचे, ए सेलर हो गया, बी बायर हो गया। बी ने गुड फेथ में खरीदे, बी ने गुड फेथ में खरीदे, बोनाफाइड इंटेंशन के साथ खरीदे, ये मानते हुए खरीदे गुड्स एक ही है। उसको लगा भैया गुड्स एक ही है, एक को बोला कि हाँ ठीक है भाई साहब गुड्स आपके हैं, बढ़िया, ये लो पैसे लो साहब, मेरे हिसाब से तो गुड्स आपके ही लग रहे हैं। मतलब उसके मन में सोचा, बोलने वाली बात क्या होती है, आप किसी दुकान में जाके गुड्स खरीदते हो तो ये थोड़ी बोलते हो भाई साहब गुड्स देखने में तो आप ही के लग रहे हैं, चोरी के तो नहीं है ना, ऐसा कौन पूछता। तो बी को लगा कि हाँ गुड्स एक ही है, नॉर्मल जाके खरीद लिया उससे, ऐसे बी की क्या गलती साहब, इससे गया एक के पास ऐसे खरीद लिए, खरीद लिए। क्या ऑनरशिप ट्रांसफर होगी? No, B will not get a better title, क्योंकि चोरी का माल उस लिस्ट में नहीं है। हायर परचेज की बात करते हैं, मैंने बाइक हायर परचेज पे खरीदी और मैंने बाइक किसी मिस्टर एक्स को बेच दी। He purchase that bike in good faith, उसने बहुत अच्छी भावनाओं के साथ गुड्स को खरीदा, उसे बिल्कुल ही विश्वास नहीं था, ये पता नहीं था कि I am not the owner, he was thinking that, uh, Mahadev Bahiti is the owner. वो ये सोच के वो चल रहा था कि महादेव बाहिती ट्रू ऑनर है, और उसने गुड्स खरीद लिया। क्या उसको बेटर टाइटल मिलेगा? No, he will not get a better title, he will not get a better title. उसको एक अच्छा अधिकार नहीं मिलेगा, उसको ऑनरशिप नहीं मिलेगी। सिंपल बात मैं कहना चाह रहा हूं कि वो लिस्ट एक्सक्लूसिव है, उस लिस्ट की चीजें ही अप्लीकेबल होगी। एक सेकंड, यस, पहली बात तो लिस्ट एक्सक्लूसिव, दूसरी बात वो लिस्ट भी अप्लीकेबल कब होगी? जब बायर का गुड फेथ होगा, यानी बायर ने धोखा देने के लिए, चोरी करने के उद्देश्य से मिली भगत करके नहीं खरीदा है। अगर कोई मिली भगत करके चोरी के उद्देश्य से काम किया जा रहा, धोखा देने के फ्रॉडुलेंट एग्रीमेंट किया जा रहा, तो नहीं चलेगा। फ्रॉडुलेंट कॉन्ट्रैक्ट एक्ट मना कर रहा है, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट तो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के बेसिस पर ही चलता है वैसे। तीसरा, जो सेलर है वो ट्रू ऑनर को जो भी वैल्यू रिसीव हुई है वो रिफंड करेगा, रिटर्न करेगा। ये पैसा तो आपका है ना, आप लोग मान लो ये एक मोबाइल है, Chunnu and Munnu are joint owner of this mobile. हो सकता है ना उन्होंने साथ में खरीदा था, बोले एक दिन तो यूज करे, एक दिन मैं यूज करूंगा, they are joint owner. Chunnu को किसी ने कहा कि यार ये मोबाइल आपका मैं दस हज़ार में खरीदेगा, तो यार उसको लगा यार हमने खरीदा बारह में था, एक साल से यूज़ कर रहा है, अभी भी दस में ले रहा है, मस्त है यार, मस्त डील है यार, उसने हाथों हाथ बेच दिया। चुन्नू ने मुन्नू से पूछा ही नहीं, बिना पूछे बेच दिया। अब इस मोबाइल में पूरी ऑनरशिप चुन्नू की अकेले की थी क्या? नहीं, आधी चुन्नू की थी, आधी मुन्नू की थी, दोनों की आधी आधी थी। लेकिन चुन्नू ने मोबाइल बेच दिया और खरीदने वाले ने अच्छे उद्देश्य से खरीदा है, मतलब दोनों ने मिली भगत थोड़ी की। मेरा और चुन्नू का मिलाकर दस हज़ार का, बारह हज़ार का था, मैं तुझे पाँच सौ में बेच देता हूँ, फिर अपन मार्केट में बाद में बेच के निपटा लेंगे, बराबर कर लेंगे। चुन्नू को बोल देंगे पाँच सौ में बिका, मुन्नू को बोल देंगे पाँच सौ में बिका। तो ऐसा कोई फर्जीवाड़ा तो कर नहीं रहा चुन्नू मुन्नू, कोई भी नहीं कर रहा। तो चुन्नू ने उस तीसरे बंदे को पाँच हज़ार, अ, दस हज़ार मोबाइल सेल कर दिया। अब दस में से पाँच हज़ार चुन्नू के और पाँच हज़ार मुन्नू के हैं।
वैल्यू तो डिवाइड होगी या जो ट्रू ऑनर उसको मिलेगी, हम दोनों ज्वाइंट थे तो दोनों को आधी आधी मिल गई, और सिंगल ऑनर होगा तो पूरा पैसा उस सिंगल ऑनर को मिलेगा। ठीक है, खरीदने वाले की अच्छी भावनाएँ होनी चाहिए कि गुड फेथ में खरीदा है। चलिए एक्सेप्शंस में अपन सबसे पहला पॉइंट देख रहे हैं, sales by a mercantile agent. A sale made by a mercantile agent of the goods or document of title to the goods would pass a better title to the buyer in the following circumstances. यानी कि मर्केंटाइल एजेंट जिसके पास, अ, गुड्स या डॉक्यूमेंट ऑफ गुड्स है, मतलब document of title of goods है, तो एक अच्छा ओनरशिप ट्रांसफर कर पाएगा if he was in possession of the goods और document of title with the consent of the owner. Owner की कंसेंट से उसके पास गुड्स थे, ऑनर की कंसेंट से उसके पास डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल था, चोरी चकारी से गुड्स उठा के नहीं लाया, चोरी चकारी से डॉक्यूमेंट उठा के नहीं लाया, कंसेंट से था। If the sale was made him, uh, by made him when acting in the ordinary course of business as the mercantile agent, एक मर्केंटाइल एजेंट की तरह जो काम होना चाहिए था उसी तरीके से उसने काम किया है, कोई फर्जीवाड़ा करने की कोशिश नहीं की है। If the buyer had acted in good faith and has at the time of contract of sale no notice of the fact that the seller had no authority to sell, यानी जो बायर है उसने अच्छे भावना के साथ, अच्छे उद्देश्य के साथ गुड्स खरीदा है, उसको इस बात की जानकारी नहीं थी कि भैया इसके वो बेचने का अधिकार है कि नहीं है, उसने देखा कि इसके पास गुड्स पड़े हैं, ये उसका एजेंट है तो गुड्स बेचने का अधिकार होगा ही, और उसी विचार के साथ, अच्छी, अ, उसी अच्छी भावना के साथ मिलकर खरीदा है और कोई, कोई मिली भगत का काम उसने नहीं किया है। Sale by one of the joint owner, ये जो अभी हमने चुन्नू मुन्नू वाला एग्जाम्पल लिया था, if one of the several joint owners of the goods has the sole possession of them, यानी पूरा गुड्स उसी के पास है, सोल पोजीशन मतलब गुड्स पूरा का पूरा उसके पास है, ऑनर तो जॉइंट है पर गुड्स उसके पास है, मोबाइल के ऑनर तो जॉइंट थे चुन्नू मुन्नू, पर गुड्स पूरा किसके पास था, मोबाइल पूरा किसके पास था, चुन्नू के पास। Then by permission of co owners, यानी को ऑनर से पूछकर गुड्स बेच, पूछ के नहीं रहा है, गुड्स पूछकर है, क्लियर करना। यानी चुन्नू और मुन्नू ने डिसाइड किया था कि एक दिन चुन्नू रखेगा, एक दिन मुन्नू रखेगा, तो चुन्नू के पास जब मोबाइल है तो मुन्नू की परमिशन से ही है ना, पूछ के तो है कि भैया एक दिन तो एक दिन मैं रखूँगा, मतलब एक दिन उसके पास है, यानी गुड्स की पोजीशन बाकी को ऑनर से पूछकर है। The property in the goods is transfer to any person who buys them of such joint owner in good faith, खरीदने वाला गुड फेथ में खरीद रहा है, and has at the time of contract of sale notice that the seller has no authority to sell, यानी उसको ऐसा कोई अधिकार, मतलब उसको इस बात की जानकारी नहीं थी कि भैया जॉइंट ऑनर हैं, चार हैं, चार में से इसको बेचने का अधिकार है कि नहीं है।
उसने गुड फेथ में खरीदा है। एक और एग्जांपल लेते हैं, चुन्नू मुन्नू, चुन्नू और मुन्नू ने जॉइंटली मोबाइल खरीदा, दोनों मोबाइल खरीद के मेरे पास आए, बोले सर हमने जॉइंट मोबाइल खरीदा है, एक दिन चुन्नू रखेगा, एक दिन मैं रखूँगा, एक दिन चुन्नू रखेगा, एक दिन मैं रखूँगा। मैंने कहा अच्छा, और अगर बेचना हो तो फिर कौन बेचेगा? तो चुन्नू ने मुझे क्लियर कहा, मुन्नू ने मुझे क्लियर कहा कि सर हम दोनों एक साथ ही बेचेंगे, इंडिविजुअली कोई बेचने का अधिकार नहीं रखता। तो क्लियर मुझे एक बात बोली। एक महीने बाद चुन्नू मेरे पास आया, बोले सर ये मोबाइल हम बेचना चाह रहे हैं। चुन्नू अकेला आया, मोबाइल हम बेचना चाह रहे हैं, बारह हज़ार में ख़रीदा था, अब छः हज़ार में बेचने का मूड है, सेकेंड हैंड हो गया, छः हज़ार में बेचने का मूड है, अब खरीदना चाहोगे क्या? अगर मैं छः हज़ार रुपये दे के मोबाइल खरीदता हूँ, I will not get a better title, I will not get a better title, मुझे, मुझे अच्छी ऑनरशिप नहीं मिलेगी। क्यों नहीं मिलेगी? क्यों मैं ऑनर नहीं बनूंगा? Because जब मैंने कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल किया, at that time I had the notice, मुझे इस बात की जानकारी थी कि चुन्नू अकेले के पास या मुन्नू अकेले के पास बेचने की कोई अथॉरिटी टू सेल नहीं है। They have no authority to sell individual, individually authority to sell नहीं है, इस बात की मुझे जानकारी थी, फिर भी मैं खरीदता हूँ तो मैं गलती कर रहा हूँ, आप समझ। पर मुझे ध्यान नहीं है, मैं चुन्नू मुन्नू को पहले से जानता नहीं था। वो चुन्नू आया मेरे पास, बोले सर ये मोबाइल है, ये बिल है, मैं बेचना चाह रहा हूँ। हाँ ठीक है साहब, कोई दिक्कत नहीं, पैसे दे दूंगा, खरीद लूंगा, चलेगा। Sale by a person in possession under voidable contract, contract voidable है, सेल्स ऑफ गुड्स का कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल है, गुड्स मैं कह रहा हूँ मेरे, वो कह रहा है, मतलब सेल्स ऑफ गुड्स क्यों, नॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का कोई भी कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, वॉइडेबल हो सकता है। फिर मैं कह रहा हूँ ये गुड्स मेरा, वो कह रहा उसका, झगड़ा चल रहा है, गुड्स मेरा, वो कह रहा उसका, मैं कह रहा हूँ मेरा, वो कह रहा उसका, कोर्ट में केस चल रहा है। मैंने बोला सर पे बंदूक रख के गुड्स लिए थे, वो कह रहा नहीं बंदूक नहीं रखी थी, कोर्ट में केस चल रहा है। तो कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल है, झगड़ा चल रहा है किसी बात को लेकर, और गुड्स दोनों में से किसी एक की पोजीशन में तो होगा ही होगा ऑब्वियसली झगड़े में। अब ये कह रहा है कि जिसके पास पोजीशन है, the person in possession, और कॉन्ट्रैक्ट कैसा वॉइडेबल है, झगड़ा चल रहा है, वो कह रहा है सर में बंदूक रखे गुड्स लिए, मैं कह रहा हूं नहीं रखे, वो कह रहा रखे, मैं कह रहा हूं नहीं रखे, और गुड्स मेरे पास है। जो पोजीशन है, अगर वो गुड्स, मतलब जो पोजेसर है, अगर वो गुड्स बेच देता है किसी और को, और खरीदने वाला व्यक्ति अगर गुड फेथ में खरीद रहा है, तो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड माना जाएगा। गुड फेथ में खरीद रहा है तो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड माना जाएगा। और जब सामने वाला बंदा केस जीत जाएगा तो मुझे उसका पेमेंट करना पड़ेगा, गुड्स बेच के जो पैसा मिला वो पे करना पड़ेगा। मैं जीत जाऊंगा तब तो कोई बात ही नहीं। सेटलमेंट जो भी होगा हमारे बीच में फिर वो पैसों में होगा, गुड्स में नहीं होगा, क्योंकि गुड्स की ओनरशिप तो ट्रांसफर हो चुकी है। यहाँ क्लियर करो। इस पेंसिल का झगड़ा चल रहा है साहब, उसने केस कर रखा है सर, इसने ज़बरदस्ती ली, मैं कह रहा हूँ नहीं साहब इसकी इच्छा से ली, मुझे लग रहा है मैं केस हारने वाला हूँ, मुझे लग रहा है मैं केस हारने वाला हूँ, whether I have acquired it for ज़बरदस्ती और वट एवर, लॉ तो सर्कमस्टेंसेस देखेगा आप, इतना कानून की आंखों में तो पट्टी बंधी है, वो तो, वो तो परिस्थितियां देखेगा भैया आप इन सिचुएशन में क्या लग रहा है उस हिसाब से बात करें। तो लॉ को क्या लग रहा कि भैया ये पेंसिल शायद उसी की है, मैंने सर पे बंदूक रख के डरा धमका के पेंसिल ली, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल डरा धमका के हुआ, वॉइडेबल होगा। अब लॉ कोई डिसीजन ले और बोले कि पेंसिल वापस दो, मैं ये पेंसिल देना नहीं चाह रहा था। <coughs> मैंने मुन्नू को कहा, मुन्नू ये पेंसिल मैं तुझे बेच देता हूँ पाँच रुपए, ये पेंसिल मैं तुझे बेच देता हूँ पाँच रुपए, और ये जब कोर्ट का केस में सब निपट जाएगा, मैं हार जाऊंगा ऑब्वियसली केस, तो मैं कह दूंगा पेंसिल तो मैं बेच चुका हूँ पहले, ऑनर कौन हो चुका Munnu, I am in possession of a goods under the voidable contract और मैंने सेल कर दी, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल तो हो गया, मैं केस हार गया, पेनल्टी ले लो साहब, जो फाइन वगैरह लगता है आपको कोर्ट को जो लगता है सब, जो भी फाइन पेनल्टी जो भी, जो भी कोर्ट डिसाइड करना चाहे वो दिला दे, खत्म करे। तो पेनल्टी कॉन्ट्रैक्ट में तो हो ही नहीं सकती, पर लॉ तो दे सकता है। पेनल्टी क्लियर करना लॉ इंप्लीमेंट कर सकता है। कई बार लॉ कहता है ना आप रास्ते में गाड़ी गलत चला रहे हो इतना चालान काटेंगे, तो पेनल्टी एक तरीके से लॉ कैन इंप्लीमेंट पेनल्टी। हाँ, कॉन्ट्रैक्ट में पेनल्टी नहीं हो सकती, हमने पढ़ा था लिक्विडेटेड डैमेजेस हो सकते हैं, लिक्विडेटेड डैमेजेस हो सकते हैं, पेनल्टी नहीं हो सकती। ठीक है, मैंने आपको पाँच रुपये में बेच दिया, आपने कहा हाँ ठीक है सर, मैंने कहा सब मामला निपट जाएगा फिर तेरे से वापस ले लूँगा पेंसिल, आपने कहा हाँ हाँ सर आपकी अमानत हमारे पास है, क्या बात कर रहे हो। यानी मुन्नू ने क्या कहा, आपकी अमानत हमारे पास है, आप जिस दिन कहोगे उस दिन वापस दे देंगे सर पेंसिल, आपके लिए जान हाजिर है, पेंसिल क्या है। मैं केस हार गया, मैंने कहा पेंसिल तो बेच चुका हूँ, क्या मैंने जो मुन्नू को पेंसिल सेल की है that is a valid sale? No, that is not valid. हमने क्या बोला, गुड फेथ, सद्भावना। क्या खरीदने वाले ने गुड फेथ में खरीदा है? नहीं, धोखा देने के उद्देश्य से फ्रॉडुलेंट एग्रीमेंट किया है। A buyer would acquire a good title to the goods sold to him by the seller, by a seller who had obtained possession of the goods under a contract voidable on the ground of coercion, fraud, misrepresentation, undue influence. किसी भी कारण से किसी भी कारण से अगर कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल है और जो पोजेसर है वो बेच देता है, वो सेल कर देता है, तो उसको हम वैलिड सेल मानेंगे, but it must be in good faith. मैं क्लियर कर दूं आपको, यहाँ इसने वर्ड लिखा नहीं, but it must be in good faith. एक बात, provided that the contract had not been rescinded until the, मतलब कोर्ट का डिसीजन नहीं आया, कॉन्ट्रैक्ट रिसिंड नहीं हुआ, कॉन्ट्रैक्ट खत्म नहीं हुआ, उससे पहले पहले मैंने सेल कर दिया। अगर पहले ही कॉन्ट्रैक्ट रिसिंड हो चुका होता, उसने बोल दिया जज साहब मुझे पूरा नहीं करना, सर पे बंदूक थी, ये देखो जज साहब सर पे बंदूक थी, देखो प्रूफ, जज साहब ने कहा हाँ कॉन्ट्रैक्ट रिसिंड, कॉन्ट्रैक्ट खत्म। जैसे कॉन्ट्रैक्ट रिसिंड कर दिया, खत्म कर दिया, उसके बाद मैं आगे फर्दर सेल नहीं कर सकता। Sale by one who has already sold the goods but continues the possession thereof. यानी एक बंदा गुड्स को पहले बेच चुका है पर अभी भी पोजीशन उसके पास है। नहीं, मैंने आपको कॉन्टेक्ट कर लिया, मैंने कहा पेंसिल आपकी, हाँ आपकी, आपकी, कल मैं पेंसिल दे दूंगा, ऑनरशिप आपकी है, आपने कहा पैसे शाम को दे दोगे, मैंने कहा बस आज एक क्लास रिकॉर्ड करनी है, आज रिकॉर्ड करके कल आपको दे देता हूँ मैं पेंसिल। डन डन, बात हो गई, सेल हो गई। हाँ, पार्टीज का इंटेंशन टू ट्रांसफर था प्रॉपर्टी, बिल्कुल हाँ। शाम को एक बंदा आया, उसने कहा सर आपकी पेंसिल खरीदनी है छः हज़ार में, मैं सुबह कितने बेच के गया था, पाँच हज़ार में। शाम को एक बंदा आया, बोले सर ये पेंसिल आपकी है, मैंने कहा हाँ मेरी है यार, तू रोज ही देखता है मेरी है, ये बिल वगैरह देख मेरे नाम पर है सारी चीज़ें, क्या बात कर रहा है। बोला आगे बोल क्या कह रहा था, ये पेंसिल खरीदनी थी छः हज़ार में, मैंने कहा छः हज़ार में कोई बात नहीं, बेच देंगे तेरे को यार, तू अपना आदमी है। यानी मैं सेलर ऑलरेडी सेल कर चुका हूं but still in possession of the goods, और अब मैं उसको वापस बेच रहा हूं किसी दूसरे बंदे को और सामने वाला व्यक्ति गुड फेथ में खरीद रहा है। If a person has sold goods but continues to be in possession of them और ऑफ डॉक्यूमेंट और ऑफ देम, यानी गुड्स उसके पास है, डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल उसके पास है, गुड्स गोडाउन में पड़ा है, गोडाउन की रिसिप्ट उसके पास है, गुड्स रेलवे में पड़ा है, रेलवे वारंट, रेलवे रिसिप्ट जो थी उसके पास है। He may sell them to a third person and if such person obtains the delivery thereof in good faith, good faith में अगर गुड्स उसको मिल जाता है, and without notice of the previous sale, previous sale की जानकारी के बिना अगर वो व्यक्ति उस गुड्स को ले लेता है, नहीं मैंने शाम को छह हज़ार में बेच दी, उसको नहीं बताया मैं सुबह पाँच हज़ार में बेच चुका हूँ, तेरे को छह में टिका रहा हूँ, नहीं बताया उसको मैंने। उसने तो इस भावना के साथ, इस गुड फेथ के साथ खरीदा है कि हाँ सर का ही पेंसिल है, सर ही दे रहे हैं, तो मैंने पेंसिल दिया, पैसा लिया। This contract of sale is valid, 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 valid. Sir वो जो सुबह पाँच हज़ार में आपसे खरीद के गया था उसका क्या होगा? फिर वो मेरे खिलाफ कोर्ट में केस करेगा, कंपनसेशन लेगा, वो सब होगा।
हो सकता है हज़ार रुपये जो एक्स्ट्रा मुझे मिला वो पूरा का पूरा कंपनसेशन में ले जाए, बिल्कुल पॉसिबल है। लेकिन जो सेकंड बंदे ने छः हज़ार में खरीदा है उसकी ऑनरशिप बिल्कुल स्ट्रांग होगी और उससे किसी भी कीमत पे गुड्स वापस रिकवर नहीं किए जा सकते। Sale by buyer obtaining possession before the property in the goods has vested to him. हमने कहा था goods send on delivery, goods send on approval. हमने अप्रूवल पे गुड्स भेजे, हु इज द ऑनर, मैं या अप्रूवल वाला? अभी तक तो मैं, जब तक वो हाँ ना करे। हमने कहा था वो अगर हाँ कर दे तो उसकी ऑनरशिप है, उसने हाँ नहीं किया और हाँ करने से पहले उसने गुड्स किसी मिस्टर वाई को बेच दिया। तो मिस्टर वाई को गुड्स मिला है, गुड फेथ में खरीदा है। अब देखो, मैंने जब गुड्स सेंड ऑन अप्रूवल भेजा तो मैंने गुड्स भी भेजा, डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल भी भेजा, सब चीज़ें उसके पास सही सलामत पड़ी है, प्रॉपर पड़ी है। और कोई तीसरा बंदा उससे गुड फेथ में अगर खरीद लेता तो that sale will be valid, जबकि वो खुद ऑनर नहीं था। उस सेल को क्या माना जाएगा? वैलिड। हाँ, लॉ लेकिन एक बात जरूर बोलता है कि अगर ऐसा व्यक्ति आगे बेच दे तो वो सेल तो हम वैलिड मानेंगे ही, साथ ही साथ हम ये भी मान लेंगे कि उसने हमसे खरीदा है, लेकिन हमसे खरीदा है ये तो बाद में माना, वो तो पहले ही बेच चुका है। मैंने गुड्स सेंड ऑन अप्रूवल किया, अभी वो ऑनर है क्या? नहीं। वो मिस्टर वाई से बात कर रहा, हाँ गुड्स मैं आपको भेज दूँगा, इतने में आप खरीद लो ये वो। क्या वो ऑनर है क्या? नहीं। उसने कहा ये लो गुड्स आपके हुए, उसने बोला गुड्स आपके हुए, ऑनरशिप ट्रांसफर कर दी, क्या वो ऑनर था क्या? नहीं। बिना ऑनर होते हुए ऑनरशिप ट्रांसफर कर सकता है? हाँ। वैलिड माना जाएगा? यस। और उसको जैसे हम वैलिड मानेंगे, हम ये भी मान लेंगे कि उसने हमसे खरीदा है। गुड्स सेंड ऑन अप्रूवल में तीन चीजें थी, या तो वो कॉन्सेंट दे दे, या गुड्स को कॉन्सेंट दो तरीके से, इंप्लाइड या एक्सप्रेस, कैसे भी कॉन्सेंट दे दे, या गुड्स को जो भी टाइम लिमिट थी उससे ज़्यादा और टाइम लिमिट नहीं थी तो अनरीजनेबल टाइम तक के लिए होल्ड कर ले, या फिर वो आगे किसी और गुड्स बेच दे, खुद यूज़ कर ले। क्लियर है? तो ये लिखा हुआ है where buyer with the consent of seller obtains possession of the goods, यानी जो बायर के पास गुड्स हैं वो सेलर के कॉन्सेंट से, चोरी करके नहीं लाया, सेलर ने खुद ने दिए हैं goods. Before the property in them has pass to him, ownership transfer नहीं हुई है लेकिन गुड्स उसने खुद ने दिए, गुड्स तो मैंने खुद ने दिए, ऑनरशिप ट्रांसफर नहीं हुई है। He may sell, pledge or otherwise dispose of goods to a third person, and if such person obtains delivery of the goods in good faith without the notice of lien or other rights of the original seller in respect of goods, he would get good title on them. यानी उसको इस बात की जानकारी नहीं थी कि सेलर ने अभी तक इसको ऑनरशिप नहीं दी है, अभी तक ऑनरशिप ट्रांसफर नहीं हुई है। लीन एक वर्ड है जिसको हम, आ, एक बार अभी नहीं, फोर्थ यूनिट जब हम बात करेंगे, इसके बाद हम सेकंड यूनिट पढ़ेंगे, फिर फोर्थ यूनिट पढ़ेंगे। फोर्थ यूनिट में बहुत डिटेल में आएगा राइट ऑफ लीन, वहाँ मैं बहुत डिटेल में इसके साथ डिस्कशन करूँगा। लीन एक वर्ड अभी आप थोड़ा सा इग्नोर मार दो, आप इतना सा समझ लो कि उस थर्ड पार्टी को, उस मिस्टर वाई को इस बात की जानकारी नहीं है कि मैंने ऑनरशिप ट्रांसफ़र की है कि नहीं की है, अभी तक वो ऑनर है कि नहीं है, गुड्स मेरे ऑनरशिप में है कि उसके ऑनरशिप में, उसको पता नहीं, उसको तो लगा इसके ऑनरशिप उसने खरीद ली, वैलिड सेल माना जाएगा। However, a person in possession of goods under hire purchase, hire purchase में है तो वो आगे नहीं बेच सकता साहब। नेक्स्ट, इफेक्ट ऑफ एस्टोपल, आपके सामने आपकी चीज बेच रहा है। Where the owner is stopped by conduct from denying the seller's authority to sell, यानी उसने खुद ने चुप रहकर इस बात की अनुमति दे दी कि हाँ साहब तू बेच ले। The transferee will get a good title. Transfer transferee मतलब बेचने वाला ट्रांसफर है, जिसको मिला वो ट्रांसफरी, जो नया बायर हो गया technically. Against the true owner, उसके पास एक अच्छा टाइटल हो जाएगा, अब वो एक अच्छा ऑनर हो जाएगा। But before a good title by estoppel can be made, it must be shown that the true owner had actively suffered or held out other persons in question. ठीक है ना, ये क्लियर कह रहा है कि भैया उसने जो ट्रू ऑनर था उसने जानबूझ के ऐसा कंडक्ट किया या इस तरीके से, अ, बिहेव किया कि सामने वाले बंदे को बेचने का अधिकार मिल गया। मतलब आपने उसको रोका नहीं, उसके मना करने पर भी आपने कुछ बोला नहीं। तो मैं आपके सामने कह रहा हूँ ये देखो ये आपकी पेंसिल में उसको बेच रहा हूँ पाँच हज़ार में भाई साहब, ठीक है ना, ये पाँच हज़ार में बेच दिया, आप हाँ नहीं ना नहीं कुछ नहीं, आपको मैंने बोला आपके सामने बेच रहा हूँ और आप ऐसे कर रहे हो ही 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 ही। तो आपके सामने अगर आपकी चीज़ बिक रही है और आप ही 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 कर रहे हो तो चीज़ बिक गई, खत्म, मतलब that sale is valid. Clear है? आपने उसको कभी भी क्वेश्चन नहीं किया उस व्यक्ति को जो, जो उस पूरे प्लेटफॉर्म में आपके प्रोडक्ट को बेच रहा है, उस पूरे केस में उसके ऊपर आपने कभी क्वेश्चन नहीं उठाया, उसने आपको, आपने उसको डिनाई नहीं किया, आपने उसको रोका नहीं। उल्टा आप देखो, पहली आप रोकने की परिस्थिति में नहीं थे और रोका नहीं, तब तो ठीक है, तब तो आपका वैलिड है साहब, तब तो सेल वैलिड नहीं मानी जाएगी, आप यहाँ हो ही नहीं। लेकिन आप हो और आपने ऐसे कंडक्ट किया, आपने ऐसे दर्शाया कि आप सामने वाले को रोक सकते थे और आपने रोका नहीं, या मौन रहकर आपने उसको अधिकार दिया बेच दे, यानी आपके सामने आपकी चीज़ बेच रहा हूं और आप मुझे रोक नहीं रहे हो जबकि आप रोक सकते थे, यानी आप चुप रहकर उस बात की मुझे सहमति दे रहे हो, and buyer will get a good title. Sale by unpaid seller, ये अनपेड सेलर वही फोर्थ यूनिट में आएगा, ये अनपेड सेलर हमारा सॉरी फोर्थ यूनिट में आएगा। अनपेड सेलर के पास राइट ऑफ लीन होता है, राइट ऑफ रीसेल होता है, वो सारे हम वहाँ डिस्कस करेंगे। Right of lien, right of stoppage and transit क्या होता है, ये सब हम वहाँ डिस्कस करेंगे। और फिर हम ये समझेंगे कि अगर वो सेल करता है तो it is a valid sale, valid sale मानी जाएगी। दूसरे लॉ में भी कुछ प्रोविजंस दे रखे हैं। ऑफिशियल रिसीवर और लिक्विडेटर ऑफ ए कंपनी, अगर कोई कंपनी इंसॉल्वेंट होती है या कोई लोन वगैरह का डेट वगैरह का पेमेंट नहीं कर पाती है और वो डेट का मालिक मतलब डेट पेमेंट नहीं कर पा रही है, इंसॉल्वेंट हो रही है, और जिसके डेट है जो पैसा मांगता है वो कोर्ट चला जाता है, तो कोर्ट वहाँ से एक ऑफिशियल रिसीवर अपॉइंट करता है। ऑफिशियल रिसीवर का काम है कि कंपनी से पैसा रिसीव करके उस बंदे को देना जिसका पैसा है। और अगर कंपनी बंद होना चाहती है, वाइंड अप करना चाहती है, तो वहाँ पर कोर्ट से एक लिक्विडेटर अपॉइंट होता है जिसका काम है कि भैया आप जाओ कंपनी की सारी चीज़ें बेचो, जो कंपनी से पैसा मांगते हैं उनको पेमेंट करो, जो एम्प्लॉयज़ उनकी सैलरी पे करो, अगर गवर्नमेंट ड्यूज़ बाकी है वो पे करो, उसके बाद जो पैसा बेचता, बचता है वो पहले प्रेफरेंशियल होल्डर को दो, फिर बचता तो इक्विटी शेयर होल्डर को दो, फिर भी बचता तो इक्विटी शेयर होल्डर को और दे दो, और सभी इक्विटी शेयर होल्डर को बराबर मिले ध्यान रखना, मतलब शेयर्स के प्रोपोर्शन में बराबर मिले, इस बात का ध्यान रखना। तो ये जो लिक्विडेटर है और ये जो ऑफिशियल रिसीवर है, इंसॉल्वेंसी के केस में ऑफिशियल रिसीवर और वाइंड अप के केस में लिक्विडेटर, ये दोनों गुड्स के मालिक नहीं है। मालिक तो कंपनी है भाई। कंपनी की जब सारी चीज़ें बिकेगी तो उसमें फिक्स एसेट्स भी होगी, उसमें मूवेबल एसेट्स भी होगी, उसमें इमूवेबल एसेट्स भी होगी, तो मूवेबल एसेट्स भी होगी, गुड्स भी होंगे। उन गुड्स का ओरिजिनल मालिक कौन है? कंपनी। पर अभी बेचेगा कौन? लिक्विडेटर या रिसीवर? क्या इनके द्वारा की गई सेल वैलिड मानी जाएगी? हाँ, हंड्रेड परसेंट वैलिड मानी जाएगी। परचेजर को वैलिड टाइटल मिलेगा। Purchaser of goods from a finder of goods will get a valid title under circumstances. ये, ये इसमें प्रॉपर लिखा नहीं है। लॉ कहता है कि अगर गुड्स पेरिशेबल नेचर के हैं, फाइंडर ऑफ गुड्स के लिए बात बोलता है, अगर गुड्स पेरिशेबल नेचर के हैं यानी गुड्स खराब हो जाएंगे, तो फाइंडर ऑफ गुड्स को ये अधिकार है कि वो गुड्स को बेच दे और जब ट्रू ऑनर मिले तो उसको पैसा दे दे, ट्रू ऑनर मिले तो उसको पैसा दे दे, गुड्स अभी बेच दो। आप ढूंढोगे ट्रू ऑनर को तब तक तो गुड्स खराब हो जाएगा, पेरिशेबल नेचर का। आपको मान लो फ्रूट्स मिले कुछ और ठीक ठाक कंडीशन में थे फ्रूट्स, मतलब पके हुए थे बिल्कुल, अब दो दिन रह गए तो खराब हो जाएंगे। आपने आसपास देखा कोई मिला नहीं, फिर आपने कहा चलो बेचो, जब कोई आएगा तो पैसा दे देंगे सर। आपने आधा एक घंटा देख लिया फिर बेच दिया। तो पेरिशेबल नेचर के गुड्स है तो आपके पास अधिकार है बेचने का, और अगर पेरिशेबल नेचर के गुड्स नहीं है और आपने रीजनेबली ऑनर को ढूंढ लिया, रीजनेबली ऑनर को ढूंढ लिया, उसके बाद आप उस गुड्स को बेचने का अधिकार रखते हो। बोले ढूंढ चुके हो, नहीं मिला, उसके बाद बेच दो, कोई दिक्कत नहीं। जब ट्रू ऑनर मिले तो आप उसको पैसा दे देना। हाँ, ढूंढने पर आपका जो खर्चा हुआ था उसको माइनस करने के बाद। प्लेज वाले केस में पाउनी को, अ, बोलता है, क्या है प्लेज वाला केस समझना। अगर <clears throat> मैंने अपनी अंगूठी आपके पास गिरवी रखी और मैंने कहा छः महीने में मैं आपको पैसे दे दूंगा, छः महीने का टाइम है मेरे पास, मैं छः महीने में आपको पैसा नहीं दे पाया। प्लेज में दो पार्टीज होती है, पावनर पावनी। जो प्लेज करता है, जो देता है, मतलब जो गुड्स दे रहा है वो पावनर, और जिसको गुड्स मिल रहा है वो पावनी। पावनी is technically बेली, जो रिसीवर ऑफ गुड्स है, जो गुड्स को रख सकता है अपने पास ध्यानपूर्वक। छः महीने तक आप बेली की तरह रहोगे, आप गुड्स को रखो, संभाल के रखो, खराब नहीं करना है, यूज़ भी नहीं करना। लेकिन छः महीने निकल गए अगर मैं आपको पैसा नहीं देता हूँ तो obviously you will get a right to resale. आपके पास अधिकार होगा उसको आगे बेचने का, आप आगे बेचने का अधिकार रखते हो उसको, आप बेच सकते हो बिल्कुल। आपके द्वारा किया गया सेल एक वैलिड सेल माना जाएगा आपके द्वारा छः महीने बाद। छः महीने तक तो नहीं सर, छः महीने का तो हमारा बात हुआ था ना, मैं आपको पैसा छः महीने में दूंगा। After six month you will have a right to resale. और आप अगर मान लो ये रिंग किसी एक्स वाई जेड को सेल करते हो तो that X Y Z will get a better title. और मैंने आपसे दस हज़ार रुपये उधार लिए थे, आपने अंगूठी बारह हज़ार में बेची है, मैंने आपसे दस हज़ार रुपये उधार लिए थे, आपने अंगूठी बारह हज़ार में बेची है, तो आपका दस हज़ार प्लस जो ब्याज बनता, मान लो इंटरेस्ट बनता हज़ार, ग्यारह हज़ार हो गया, जो एक्स्ट्रा वो आप मुझे पे करोगे। यानी इन तीनों केसेस में, इन तीनों ही केसेस में वो बात तो लगेगी ही लगेगी भैया बायर गुड फेथ में खरीदे, लिक्विडेटर जानबूझ के उसको बेच दे, जो अपना मिलने वाला उसको बोल दे देख तेरे को मैं सस्ते में दे रहा हूँ, तुम मेरे को कमीशन दे देना, या मुझे सस्ते में दे रहा हूँ गुड्स बेच लेना, जो एक्स्ट्रा आएगा वो आधा आधा कर लेंगे। फाइंडर ऑफ गुड्स जानबूझ के अपने मिलने वाले गुड्स बेच दे, बोले मैंने तो ढूंढा ऑनर मिला ही नहीं था इसलिए मैंने अपने इसको बेच दिया, पाँच सौ रुपये का आइटम पाँच रुपये में बेच दे, फिर जब ऑनर मिले उसको पाँच रुपये दे दे, बोले देख पाँच रुपये में तेरा गुड्स बिका। गुड फेथ पे नहीं है ना, तो दोनों रूल यहाँ लगेंगे, गुड फेथ में होना चाहिए, दूसरा, दूसरा जो ट्रू ऑनर है उसे आपको पैसा देना पड़ेगा, पेमेंट करना। हाँ, आपका जो बनता है वो काट के, मतलब फाइंडर ऑफ गुड्स हो, आपने ढूंढा बहुत, ढूंढने में आपके सौ रुपये लग गए, ऑटो रिक्शा वगैरह लग गया, ऑटो भाड़ा वगैरह सौ रुपये लग गए, टोटल पाँच सौ रुपये का आइटम था, सौ रुपये तो आपको ढूंढने में लग गया, आपने पाँच सौ में बेच दिया, बाद में आपको ट्रू ऑनर मिला, उस दिन आप उसको चार सौ दे दो, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, पर पेमेंट करना पड़ेगा, एक बात। और दूसरा गुड फेथ में होना चाहिए। चलिए, इनके अलावा एक अधिक सर्कमस्टेंसेस और है जहाँ पे ऑनर नहीं होकर भी बेच सकता, but not in part of your syllabus. और मैं आपको ये कहूँगा कि आप स्ट्रिक्टली मॉड्यूल पे रहें, मॉड्यूल आप पूरा याद करके चले जाएं, मॉड्यूल के एग्जाम्पल्स, मॉड्यूल की लैंग्वेज, बेसिकली लैंग्वेज कंटेंट हमको कई बार समझ में आ जाता है, मैं लाइनें रीड कर करके क्यों बताता हूँ, क्योंकि लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम व्यू पॉइंट।
आप समझ लोगे, पर अगर आपने मन की लैंग्वेज में लिखा तो आपको नंबर नहीं मिले। मैंने शायद पहले भी एक बार बताया था, कई बार बच्चे कहते हैं सर पूरा मॉड्यूल का लिखना पड़ेगा, मैं कहता हूँ हाँ। तो सर सेवेंटी एटी परसेंट लैंग्वेज लिख दें तो, तो वापस मैं ये रिप्लाई करता हूँ सेवेंटी एटी परसेंट मार्क्स मिल जाएँ तो, तो मार्क्स ही फिर वो उतने ही मिलेंगे जितना परसेंट आप लैंग्वेज लिख के आओगे। हंड्रेड परसेंट मॉड्यूल की लैंग्वेज लिखो, हंड्रेड परसेंट मॉड्यूल के एग्जाम्पल्स और कंटेंट लिख के आओ, जो केस स्टडीज़ है उनको आप वहाँ पर, अ, मार्क करके आओ, कोई आपके नंबर नहीं काट सकता। You will get full marks, मज़ा आ जाएगा, मैं गारंटी देता हूँ। जो वैसे भी कम्युनिकेशन वाला पार्ट जो है तो बहुत ईजी है ही है, राइटिंग सेक्शन टाइप है इंग्लिश का, और तो क्या है उसमें आप अच्छा कर ही सकते हो। You can get more than ninety marks easily अगर आप मॉड्यूल पूरा याद करके जाते हो तो। चलिए अगली क्लास में फिर मिलेंगे, वापस आगे पढ़ेंगे, आगे बात करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक हम उसमें स्टार्ट करेंगे, अ, डिलीवरी को लेकर। चलिए आगे मिलते हैं वापस। Thank you, bye bye.